क्या आपने झाड़ू को कभी इस तरह इस्तेमाल किया है? अगर नहीं किया है तो आप कर लीजिए। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए तो फैमिली दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स को यूज़ कर सकें। और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का मैसेज आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो पहला टिप है हमारा यहाँ पर बिंदी को लेकर। तो बिंदी का इस्तेमाल हम सभी लेडीज़ करते हैं और कभी-कभी होता क्या है कि हमें मैचिंग का बिंदी लगाना होता है और वो कलर हमारे पास नहीं होता है, तो इस केस में हम क्या करें। तो जब भी आपको मैचिंग का बिंदी लगाना है तो इसके लिए आपको लेना है सेफ्टी पिन। जी हाँ, आज हम सेफ्टी पिन से बिंदी लगाएंगे। तो हमें क्या करना है, इस तरह से सेफ्टी पिन को लेने के बाद हमें अपने माथे पर रखना है। तो मैं यहाँ पर आपको जो है कागज़ पे करके दिखा रही हूँ, ऐसे ही आप अपने माथे पर भी कर सकते हो। और जिस भी कलर का हमें बिंदी लगाना है ना, उसी कलर का हमें नेल पेंट लेना है। और इस तरह से जो सेफ्टी पिन में गोल सा पार्ट रहता है ना, इसमें डालकर हमें गोल शेप दे देना है। तो मैं यहाँ पर आपको पेन से करके दिखा रही हूँ, इसी तरीके से आप जो है नेल पेंट से कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया से गोल शेप में बिंदी लग जाती है। तो बहुत ही बढ़िया सा टिप है, इस टिप को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और नेल पेंट तो हम सभी लेडीज़ के पास काफ़ी कलर के होते हैं, तो आप इस तरह से इसको इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ टिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगला टिप है हमारा चूड़ियों को लेकर। तो चूड़ियाँ हम सभी लेडीज़ पहनना पसंद करते हैं, पहनते ही हैं और काफ़ी सारे कलर के चूड़ी हमारे पास होते हैं। और होता क्या है कि जब हम इस तरह के बॉक्स में इनको रख देते हैं तो ये इस तरह से उलझ जाते हैं, मतलब एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाते हैं। जो भी कलर होता है ना, एक साथ रहता ही नहीं है। तो इनको हम कैसे ऑर्गेनाइज़ करें, या तो फिर हमारे पास बैंगल बॉक्स हो, लेकिन इतने सारे बैंगल्स होते हैं ना कि इतना सारा बैंगल बॉक्स हम नहीं खरीद सकते हैं, तो हम इसी तरह के बॉक्स में रख देते हैं। तो इसको रखने के लिए हमें क्या करना है, शॉक्स लेने हैं। तो आप यहाँ पर कोई भी पुराना शॉक्स ले सकते हो, बस अच्छे से क्लीन होना चाहिए। और उसके बाद हमें क्या करना है, इस शॉक्स को हमें उल्टा करना है। इस तरह से देखिए उल्टा कर लेना है। और जैसे हम अपने हाथों में बैंगल्स पहनते हैं ना, ऐसे ही हमें पकड़ लेना है। जितने भी बैंगल हैं आपको ऐसे ही पकड़ना है। और उसके बाद शॉक्स को हमें इस तरह से घुमाना है। तो इससे क्या होगा कि जितने भी बैंगल्स हैं ना, वो सारे के सारे शॉक्स के अंदर आ जाएंगे। देखिए मैं आपको इस तरह से रख के दिखा रही हूँ। तो थोड़े से डालने के बाद आप इस तरह से भी रख सकते हो और अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाते हैं। बिल्कुल भी इससे जो है बैंगल्स टूटते नहीं हैं, आप अच्छे से इनको ऑर्गेनाइज कर सकते हो। और जो शॉक्स में हम डाल के रखते हैं ना, तो बिल्कुल भी ये जो है इधर से उधर मिक्स एंड मैच नहीं होते हैं।
इस तरह से आप अपने बैंगल का सेट भी बना के रख सकते हो, बिल्कुल भी नहीं बिगड़ता है। तो बहुत ही बढ़िया सा टिप है, जब भी आपके पास कोई बेकार पुराना शॉक्स पड़ा हो ना, तो आप उस शॉक्स को फेंकने की बजाय इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो और चूड़ियाँ अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेंगी और टूटेंगी भी नहीं। तो है ना फ्रेंड्स, कमाल का आइडिया। इस तरह से आप छोटी-छोटी चीज़ों को इस्तेमाल करके अपना काफ़ी सारा पैसा बचा सकते हो। तो चलते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप है हमारा चश्मे को लेकर। तो कभी-कभी होता क्या है कि जो चश्मा हम यूज़ करते हैं, इसका जो स्क्रू होता है ना, कभी-कभी लूज़ हो जाता है और जिसकी वजह से अच्छे से हम इसको यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो इसको टाइट करने के लिए आपने लेना है नेल कटर। इससे हम नेल्स तो कट करते ही हैं, तो जो अंदर वाला पार्ट रहता है ना, जिससे हम नेल्स को सेट करते हैं, तो यही हमें लेना है। और इसका जो आगे वाला पार्ट रहता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा नुकीला होता है, तो ये छोटे से छोटे स्क्रू में भी सेट हो जाता है। तो इस तरह से आप इसको बहुत ही बढ़िया से टाइट कर सकते हो। तो कभी-कभी हमारे पास होता क्या है कि इस तरह का छोटा जो होता है पेच हमारे पास नहीं होता है, पेचकस जिसको बोलते हैं, तो आप इस नेल कटर को उस जगह पर यूज़ कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर टिप पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स को यूज़ कर सकें और अपने कामों को आसान बना सकें। तो चलते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप हर लेडीज़ के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि साड़ी तो हम पहनते ही हैं, लेकिन इस साड़ी को वियर करने के बाद हमें प्रॉब्लम तब आती है जब हम इसको पहन लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि कभी-कभी साड़ी पलट जाता है और हमारा पेटीकोट दिखाई देने लगता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा गंदा लगता है। तो ऐसा हम क्या करें कि साड़ी बिल्कुल भी पलटे ना और पेटीकोट सही से सेट रहे। तो आपको क्या करना है, इस तरह से देखिए, जैसे कि मैंने अंदर के साइड पेटीकोट को लगा दिया है, तो साड़ी पहनने के बाद आपको ये काम करना है। तो आपको लेना है इस तरह का डबल साइडेड टेप और इस टेप को हमें इसमें सेट करना है। तो कैसे करना है, इसके लिए हमें क्या करना है, इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर देना है, क्योंकि एक साथ पूरा लगाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाएगा और जिसकी वजह से अच्छे से साड़ी जो है सेट नहीं हो पाएगा। तो आपको इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में लगाना है। तो देखिए इस तरह से जो मैंने टुकड़े काटे हुए हैं, इनको हमें पेटीकोट पर लगाना है। एक साइड से इस तरह से लगा देना है और उसके बाद जो ऊपर के साइड इस पे पेपर लगा रहता है ना, इसको भी हमें हटा देना है। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से हो जाता है। और देखिए सारा का सारा पेपर हमने हटा दिया है। अब हमें क्या करना है, जब हम साड़ी को पहन लेते हैं उसके बाद हमें इसको इस तरह से सेट कर देना है। और देखिए साड़ी जो है पेटीकोट के साथ अच्छे से सेट हो जाता है, मतलब चिपक जाता है, बिल्कुल भी ये हटेगा नहीं। आप कितना भी चलिए, इधर से उधर जाइए, बिल्कुल ये नहीं हटता है। तो बहुत ही बढ़िया सी ट्रिक है, जब भी साड़ी जो है इस तरह से पलट जाए तो आप इसमें थोड़ी-थोड़ी दूरी पर डबल साइडेड टेप लगा दीजिए, बिल्कुल भी नहीं पलटेगी और ना ही पेटीकोट दिखाई देगा।
तो कैसा लगा आपको ये आइडिया कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर लेडीज़ तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और इन टिप्स को यूज़ करके अपने कामों को आसान बना पाएँ। तो उम्मीद करती हूँ टिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो चलते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप है हमारा झाड़ू को लेकर। तो झाड़ू का इस्तेमाल हम सभी अपने घर में करते ही हैं, लेकिन कभी-कभी झाड़ू में हमें एक प्रॉब्लम आती है कि जब हम इसको यूज़ करते हैं ना, तो कभी-कभी कहीं ऑयल वगैरह होता है, चिकनाई होती है, वहाँ पर भी हम झाड़ू लगा देते हैं और जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा ये ऑयली चिपचिपी हो जाती है। तो इसको हमें वॉश करना ही पड़ता है। तो जब हम इसको वॉश करते हैं तो होता क्या है कि काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है इसको सूखने में, अंदर की साइड ये अच्छे से नहीं सूख पाती है और जिसकी वजह से झाड़ू ख़राब होने लगता है। तो ऐसा हम क्या करें कि झाड़ू जो है अच्छे से सूख पाए। तो आपको क्या करना है, आपको जब भी झाड़ू वॉश करना है उसके बाद आपको लेना है इस तरह की क्लोथ क्लिप और इन क्लिप को हमें इस तरह से बीच-बीच में लगा देना है। इससे क्या होगा कि झाड़ू के बीच में गैप बन जाएगा और अच्छे से धूप जो है हर जगह लग जाएगी। जो ऊपर की साइड रहता है ना, यहीं पर धूप अच्छे से नहीं लग पाती है, तो अच्छे से नहीं सूख पाती है। तो जब आप इस तरह से क्लिप लगा दोगे तो इनमें गैप हो जाएगा और अच्छे से धूप लग जाएगी और बढ़िया से ये सूख जाएगी। तो क्लिप तो हम सभी के पास होते ही हैं, तो आप इस तरह से झाड़ू में क्लिप लगाकर धूप में रख दीजिए और थोड़ी देर के बाद इसको अलट पलट कर दीजिए तो दोनों साइड से ये बहुत ही बढ़िया से सूख जाती है। तो जब भी आपको झाड़ू को वॉश करना है तो आप इसी तरह से क्लिप लगा के रख दीजिए, बहुत ही जल्दी से फटाफट से सूख जाती है। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर टिप पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके के यूज़फुल वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से देख सकते हो। तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.